अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है जरीन खान। मेरे चैनल ZK unique cooking में मैं आप सभी का दिल से स्वागत करती हूँ। हाजिर हूँ मैं आप सभी के लिए एक नई रेसिपी के साथ जिसका नाम है दालचा। दालचा तो अक्सर आपने शादियों में बहुत बार खाया होगा। इसे दो तरीकों से बनाया जाता है, एक वेज और नॉन वेज। आज हम वेज दालचा बनाना सीखेंगे। आइए शुरू करते हैं दालचा बनाना। मैंने यहाँ पर एक बाउल ली हूँ। ये ली हूँ मैंने हाफ कप तूर की दाल, इसे अरहर की दाल भी कहा जाता है। ये मैंने 1/4 कप मसूर की दाल ली हूँ और ये 1/4 कप मूंग की दाल ली हूँ। अब हम इन सबको मिलाकर अच्छे से वॉश कर लेंगे। आइए देखिए, मैंने वॉश कर ली हूँ दालों को, सभी को एक साथ मिलाकर वॉश कर ली हूँ। अब हम इसमें हाफ मैंने मीडियम साइज का टोमेटो ली थी, इसे मिलाकर हम कुकर में डाल के 2 ग्लास पानी के साथ इसको 4 सीटी आने तक बॉईल करेंगे। देखिए, मैंने 2 कप पानी डाली हूँ और इस तरह से कुकर में डालकर इसे लीड लगा लूंगी और 3 सीटी आने तक बॉईल करूंगी। ये देखिए, मैंने एक मीडियम साइज की लौकी ली हूँ। अब मैं इसका छिलका निकालकर इसके पीसेस कट करके आपको दिखाती हूँ। और यहाँ पर मैंने ली हूँ तीन मीडियम साइज के टोमेटो, एक अनियन। इसे मैं बारीक बारीक कट करके इसका पेस्ट बनाकर बताती हूँ। ये देखिए, मैंने इस तरह से पूरी लौकी को कट करके इसके सेंटर का जो बीज वाला पार्ट होता है उसे कट करके रिमूव कर ली हूँ। और अब इसे रिमूव करके मैंने पानी में रखी थी। अब हम इसे एक कुकर में डालकर बॉईल कर लेंगे। इसे हमें सिर्फ एक सीटी लगानी है। मैंने सभी लौकी को कुकर में डाल दी हूँ और 1 कप पानी डाली हूँ। मैंने हाफ टी स्पून नमक ली हूँ और इसे नमक डालकर एक सीटी कुकर के आने तक बॉईल कर लेती हूँ। ये देखिए, हमारी दाल बॉईल हो चुकी है, हमारी लौकी भी बॉईल हो चुकी है, प्याज और टोमेटो का पेस्ट भी हम बना चुके हैं। अब हम आइए इसे बघारते हैं। देखिए, मैंने एक बर्तन गैस पे रखी हूँ। ये मेरा बर्तन गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालते हैं ऑयल। ऑयल में डालूंगी 3 टेबल स्पून। ऑयल गर्म होते ही हम इसमें डालेंगे एक दालचीनी का टुकड़ा, 2 बे लीफ, हाफ टी स्पून मैंने जीरा ली हूँ, हाफ टी स्पून मैंने शाही जीरा ली हूँ जिसे ब्लैक जीरा भी कहते हैं, और 2 इलायची को मैंने कूट ली हूँ।
देखिए हमारा मसाला छटकने लगा है। अब हम इसमें डालेंगे अनियन टोमेटो का पेस्ट। अब हम डालेंगे 1 teaspoon ginger paste, 1 teaspoon garlic paste, मतलब अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने मिलाकर 1 टेबल स्पून भर के ली। अब हम इसे खुशबू आने तक अच्छे से पकाते हैं। मतलब टमाटर का कच्चापना, अदरक लहसुन का कच्चापना निकालने तक हम इसे अच्छे से पकाते हैं। टमाटो, अदरक, लहसुन और अनियन का पेस्ट हमारा हाफ फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे 1 टीस्पून मैंने चिकन मसाला ली हूँ, 1 टीस्पून मैंने रेड चिल्ली पाउडर ली हूँ, हाफ टी स्पून मैंने हल्दी पाउडर ली हूँ, 1 टीस्पून मैंने धनिया पाउडर ली हूँ और 2 पिंच ऑफ मैंने हींग ली हूँ। इन सबको हम डाल के अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए मैंने सभी मसाले डालकर अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। अब हम इसे और 5 मिनट के लिए फ्राई होने तक पकाएंगे। देखिए हमारे मसाले को फ्राई करते हुए 5 मिनट हो चुके हैं। बीच में हमने इसे 2 बार चलाया था। अब इसका पूरा तेल ऊपर आ चुका है। अब हम इसमें डालेंगे ये 2 स्लाइड की हुई ग्रीन चिल्ली, पुदीना हमारा ड्राई वाला, अगर आपके पास फ्रेश हो तो आप फ्रेश भी डाल सकते हो। ये हमने लिया 1 टेबल स्पून के आसपास। ये हमारी दाल है। ये हमने बॉईल किया हुआ लौकी है। लौकी का पानी भी हम इसी में डालेंगे, ये बहुत ही फ्लेवरफुल होता है। अब हम सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लास्ट में अब हम इसमें एक चीज और ऐड करेंगे, ये है कस्तूरी मेथी। इसे हम हाथ पर मसल कर इस तरह से डाल देंगे। ये मैंने ली हूँ हाफ टेबल स्पून। अब हम इसे अच्छे से पकने देते हैं। देखिए अब हमारा दालचा अच्छे से बॉईल कर रहा है और इसका सभी कच्चापना खत्म हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक हमने पहले भी लौकी बॉईल करते टाइम डाले थे और अभी हम हाफ टी स्पून के आसपास डालेंगे। ये हमारे मसाले और दाल के हिसाब से डाले हमने।
हमारे दालचे की बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इसमें फाइनल टचिंग के लिए धनिया डालते और गैस बंद कर देते। ये देखिए हमारा दालचा रेडी हो चुका है और देखने में ही कितना प्यारा लग रहा है। ये रेसिपी आप प्लीज़ एक बार ट्राई कीजिए और अपनी फैमिली को खिलाइए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए। ये बिल्कुल ही फ्री होता है। बहुत जल्द मिलूंगी मैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपने अपनों का ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। चलती हूँ, अल्लाह हाफिज।